Hello everyone, welcome to the channel Gyapan Academy. चलिए स्टार्ट करते हैं फिजिक्स का नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है विभव तथा विभवांतर, यानी कि Potential and Potential difference. बहुत ही छोटा है, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, लेकिन हाँ कॉम्प्लिकेटेड है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये टॉपिक समझ में ही नहीं आता है। ठीक है, लेकिन हाँ मैं गारंटी दे रही हूँ कि आप लोगों को ये टॉपिक हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। बस आप लोग हमारी बातों को ध्यान से सुनिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा, तब आप लोगों को बेहतर तरीके से समझ में आएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात आती है कि विभव किसे कहते हैं। देखिए, विभव का मतलब समझिए मेहनत। ठीक है, विभव का मतलब मेहनत। और आप लोग जानते ही हैं कि आवेश के प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं, यानी कि आवेश लगातार प्रवाहित होने लगा उसको क्या कहते हैं, विद्युत धारा। तो देखिए, आवेश को प्रवाहित करने में, आवेश को लेकर जाने में, आवेश या फिर इलेक्ट्रॉन दोनों हम लोग बोल सकते हैं, आवेश या फिर इलेक्ट्रॉन को लेकर जाने में, प्रवाहित करने में जो काम किया जाता है, जो मेहनत किया जाता है, उसी को बोला जाता है विभव। ठीक है, आवेश को ले जाने में मेहनत तो करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आप लोग मैट्रिक एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो मैट्रिक एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए आप जो मेहनत करेंगे, जो काम करेंगे, उसको क्या बोला जाएगा, मैट्रिक प्रिपरेशन। उसी तरह यहाँ पर आवेश को प्रवाहित करने के लिए, यानी कि इलेक्ट्रॉन को प्रवाहित करने के लिए, धक्का लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। ठीक है, ये कौन करता है, ये तो विद्युत करता है, ये हम लोग नहीं करते हैं। ठीक है, तो धक्का लगाने के लिए जो मेहनत किया जाता है, जो कार्य किया जाता है, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं विभव। ठीक है, Potential. अब देखिए, विभव का जो एसआई मात्रक होता है, विभव का एसआई मात्रक वो होता है वोल्ट। जिस तरह द्रव्यमान को किलोग्राम में मापते हैं, बिल्कुल उसी तरह विभव को वोल्ट में मापा जाता है। ठीक है, और इसी वोल्ट को आप लोग सुने होंगे गांव के लोगों से या फिर बहुत सारे लोगों से आप लोग सुने होंगे कि लाइट का वोल्टेज ज़्यादा है। वोल्टेज ज़्यादा होने का मतलब क्या, वोल्टेज ज़्यादा होने का मतलब है वोल्ट ज़्यादा है, यानी कि विभव ज़्यादा है। और जब विभव ज़्यादा रहेगा तो आवेश को बहुत तेज़ी से प्रवाहित किया जाएगा। विभव का मतलब क्या है, आवेश को प्रवाहित करने में जो मेहनत किया जाता है, आवेश को प्रवाहित करने की क्षमता क्या कहलाता है, आवेश को धक्का लगाने की क्षमता विभव। तो जितना ही ज़्यादा विभव रहेगा उतना ही ज़्यादा क्या होगा, आवेश तेज़ी से प्रवाहित होगा। इसका मतलब उसमें बहुत ही तेज़ी से विद्युत धारा प्रवाहित होगी। इसीलिए लोग बोलते हैं कि वोल्टेज ज़्यादा है मतलब उसमें विद्युत धारा ज़्यादा प्रवाहित होगी, बहुत तेज़ी से प्रवाहित होगी। ठीक है, इसीलिए एक दो वोल्ट का अगर आप लोग तार छुएंगे ना, जाकर टच करेंगे तो उतना तेज़ झटका नहीं मारेगा, सिर्फ हाथ में झुनझुनी टाइप का हो जाएगी, हो गया। लेकिन जैसे ही अगर आप लोग जाकर छुइए, चार सौ चालीस वोल्ट का तार, देखिए आप लोग को कितना खतरनाक झटका मारता है, ठीक है। तो जितना ही ज़्यादा विभव रहता है, ठीक है, इसका मतलब उसमें बहुत ही तेज़ी से धारा प्रवाहित होगी। यहाँ तक समझ में आ गया ना कि विभव का मतलब होता है मेहनत। किस क्या चीज़ का मेहनत? तो आवेश को ले जाने में मेहनत जो किया जाता है, आवेश को ले जाने में जो कार्य किया जाता है, जो काम किया जाता है, उसी को क्या बोलते हैं? उसी को बोलते हैं हम लोग विभव। क्लियर हो गई बात। अब देखिए यहाँ पर मैं एक चालक तार ले ली हूँ। चालक तार मतलब समझते हैं जिससे, जिस तार से विद्युत धारा प्रवाहित हो जाए। तो यहाँ पर मैं चालक तार ले ली हूँ। अब यहाँ पर मैं एक दो बिंदु देती हूँ, ठीक है, एक बिंदु ए देती हूँ, एक बिंदु बी देती हूँ, ठीक है। ज़रा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर मैं बोलूँ कि ए बिंदु का विभव ज़्यादा है यानी कि Potential ज़्यादा है और बी बिंदु का विभव कम है यानी कि Potential कम है, तो इसका क्या मतलब निकलता है, इसका क्या मीनिंग निकलता है? आप लोग ज़रा हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। ए बिंदु का विभव ज़्यादा है और बी बिंदु का विभव कम है, इसका क्या मीनिंग, क्या मतलब निकलता है? तो सुनिए, ए बिंदु का विभव ज़्यादा है, इसका मतलब ये हुआ कि ए बिंदु से जो आवेश प्रवाहित होगा वो बहुत तेज़ी से प्रवाहित होगा, क्योंकि विभव ज़्यादा है, ज़्यादा धक्का लगेगा, यानी कि धक्का लगाने की क्षमता ज़्यादा है ए बिंदु से, ठीक है। और बी बिंदु का विभव क्या है, कम है, इसका मतलब इसको आवेश को प्रवाहित करने की क्षमता, आवेश को या फिर इलेक्ट्रॉन को प्रवाहित करने की क्षमता जो है वो कम है। क्यों? क्योंकि विभव कम है, ये तेज़ी से आवेश प्रवाहित नहीं कर पाएगा यहाँ से, ठीक है। तो इन दोनों का मतलब समझ में आ गया। यहाँ तक दिमाग की बत्ती जली कि नहीं? बिल्कुल जली होगी। अब उसी बत्ती को जलाए रखिएगा, यहाँ तक स्टोर कर कर रखिएगा जो भी मैं बताई हूँ। अब ज़रा यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। इसको अभी तक स्टॉप कर कर रखिए, यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर मैं दो टंकी ले ली हूँ, टंकी ए और टंकी बी, ठीक है। टंकी ए का जो लेवल है यानी कि ये ऊंचाई है, हाइट, वो मैं रखी हूँ एल ए लिख दी हूँ, यानी कि लेवल ऑफ टंकी ए, ठीक है। तो टंकी ए का लेवल 25 सेंटीमीटर है, यानी कि टंकी को मान लीजिए 25 सेंटीमीटर पर रख दी हूँ। टंकी बी का जो लेवल है वो है 50 सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पर सेंटीमीटर लिखना भूल गई हूँ, ठीक है। तो 50 सेंटीमीटर यानी कि लेवल ऑफ टंकी बी, एल वी लिख दी हूँ, लेवल ऑफ टंकी बी का हाइट जो है वो 50 सेंटीमीटर है। क्लियर हो गई बात, यानी कि इन दोनों का लेवल अलग अलग है। अब बात सुनिए, मैं चाहती हूँ कि इस टंकी बी में जो जल भरा है, पानी भरा है, ये क्या है? जल है। ये जल टंकी बी से टंकी ए में इस तरह प्रवाहित हो, ठीक है। तो क्या ये टंकी से, टंकी बी से टंकी ए में जल प्रवाहित होगा ऐसे?
तो आप लोगों का जवाब होगा जी बिल्कुल होगा, टंकी बी से टंकी ए में जल प्रवाहित हो जाएगा। तो मेरा अगला सवाल ये है कि बताइए क्यों होगा, जल प्रवाहित क्यों होगा? तो आप लोग बोलेंगे कि भाई लेवल का अंतर है इसलिए प्रवाहित हो रहा है, यहाँ पर लेवल कम है, इसका लेवल ज़्यादा है, यानी कि इसका लेवल हाई है, इसका लेवल लो है, इसीलिए ये जल प्रवाहित होगा। अगर ये दोनों बराबर पर रहता तो नहीं प्रवाहित होगा, दोनों में पानी बराबर मात्रा में भरा रहता, दोनों का लेवल एकदम बराबर रहता तो नहीं प्रवाहित होता, लेकिन यहाँ पर लेवल का अंतर है, ठीक है, तो इसी से जल प्रवाहित हो रहा है। तो मैं बोली ठीक है। अब मैं बोली कि ठीक है, लेवल का अंतर होने की वजह से विद्युत धारा, ये सॉरी ये जल प्रवाहित हो रहा है, ठीक है। तो बताइए लेवल का कितना डिफरेंस है, स्तर का, लेवल को हिंदी में क्या बोलते हैं, स्तर, स्तर का कितना अंतर है, यानी कि लेवल का कितना डिफरेंस है। तो आप लोग क्या करेंगे, एल ए बी निकालने के लिए, यानी कि ए बी का डिफरेंस निकालने के लिए, लेवल का अंतर निकालने के लिए आप क्या करेंगे, एल बी जो है ये वाला बड़ा वाला लंबाई, उससे छोटे वाले लंबाई को घटा देंगे, यानी कि 50 में से 25 घटा देंगे, तो ये आप लोगों का 25 सेंटीमीटर क्या निकल गया, अंतर निकल गया। तो आप लोग बोलेंगे कि भाई यहाँ पर 25 सेंटीमीटर का डिफरेंस होने की वजह से, 25 सेंटीमीटर का अंतर होने की वजह से लेवल में, इसीलिए विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। मैं बोली ठीक है, यहाँ तक चमका, यहाँ तक दिमाग की बत्ती जली कि यहाँ पर लेवल के अंतर होने की वजह से जल की धारा बी से ए में प्रवाहित हो रही है, बिल्कुल सही। अब इसी कॉन्सेप्ट को उठाकर इसमें डालिए, ठीक है। अब यहाँ पर बात को ध्यान से सुनिए मेरे, देखिए जिस तरह यहाँ पर टंकी ए है और इसका एक लेवल है, स्तर है, उसी तरह यहाँ पर बिंदु बी है और इसका भी एक क्या है, विभव है। क्या है, विभव है। मान लीजिए इसका स्तर 25 सेंटीमीटर है तो इसका विभव मान लीजिए 25 वोल्ट है, ठीक है। जिस तरह यहाँ पर टंकी बी है उसी तरह यहाँ पर बिंदु बी है। जिस तरह टंकी बी का अपना एक लेवल है, स्तर है, उसी तरह यहाँ पर बिंदु बी का एक अपना विभव है, ठीक है। टंकी बी का कितना लेवल है, मान लीजिए 50 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर बिंदु बी का भी विभव मान लीजिए 50 वोल्ट। यहाँ पर मैं मान रही हूँ, रियलिटी में नहीं है, ठीक है। जिस तरह यहाँ पर टंकी ए का अपना एक लेवल है, उसी तरह यहाँ पर बिंदु ए का अपना एक विभव है। जिस तरह यहाँ पर टंकी बी का अपना एक लेवल है, उसी तरह यहाँ पर बिंदु बी का अपना एक विभव है। और जिस तरह यहाँ पर लेवल के अंतर के कारण, स्तर के अंतर के कारण जल की धारा प्रवाहित हो रही है बी से ए में, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर विभव के अंतर के कारण क्या होगा, बी से ए विद्युत धारा प्रवाहित होगी। क्या प्रवाहित होगी, विद्युत धारा प्रवाहित होगी।
यानी कि यहाँ पर विभव के अंतर के कारण विद्युत धारा प्रवाहित होगी। ठीक है, जिस तरह यहाँ पर अगर हम लोग स्तर बराबर करते हैं और दोनों में बराबर मात्रा की पानी भर दें तो विद्युत धारा प्रवाहित, सॉरी जल की धारा प्रवाहित नहीं होगी। बिल्कुल इसी तरह यहाँ पर दोनों विभव को बराबर कर दिया जाएगा ना, तो विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। लेवल यहाँ पर विभव का क्या होना चाहिए, डिफरेंस होना चाहिए, विभव का अंतर होना चाहिए। विभव मतलब क्या होता है, क्षमता, किसी भी आवेश को धकेलने के लिए, आवेश को प्रवाहित करने के लिए। तो एक बिंदु का विभव ज़्यादा है और एक बिंदु का विभव कम है, यानी कि दोनों में क्या है, अंतर है, और इसीलिए विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। जिस तरह यहाँ पर स्तर के अंतर के कारण जल की धारा प्रवाहित हो रही है, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर विभव के अंतर के कारण आपको विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। और इसी विभव के अंतर को, और यही दोनों विभव के अंतर को, विभव के अंतर को क्या कहते हैं, विभवांतर। विभव के अंतर को विभवांतर कहते हैं। क्लियर हो गई बात। विभवांतर यानी कि Potential difference, विभवांतर यानी कि ए का अपना एक विभव है, बी का अपना एक विभव है, दोनों के विभव का अंतर को हम लोग क्या कहते हैं, विभवांतर। कैसे विभवांतर? विभवांतर को भी वी से सूचित किया जाता है, विभवांतर को वी से सूचित किया जाता है, और विभव को भी क्या किया जाता है, वी से सूचित किया जाता है, वी से डिनोट किया जाता है। तो यहाँ पर विभवांतर यानी कि विभव का अंतर अगर हम लोग निकालें तो कैसे निकलेगा। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर लेवल का अंतर निकाल रहे थे तो आप लोग क्या कर रहे थे, जो हाई लेवल था उसमें से लो लेवल को घटा दे रहे थे। L B minus L A पचास माइनस पच्चीस, आपका कितना लेवल का अंतर कितना आ जा रहा था, पच्चीस सेंटीमीटर, स्तर का अंतर पच्चीस सेंटीमीटर। जैसे यहाँ पर बड़ा वाला एल बी से माइनस किया जा रहा था एल ए, उसी तरह यहाँ पर वी बी यानी कि बी बिंदु का विभव माइनस किया जाएगा वी ए से, यानी कि ए बिंदु का विभव से। ठीक है, तो वी बी कितना है, पचास वोल्ट, और विभव बी ए बिंदु का कितना है, पच्चीस वोल्ट। ठीक है, कितना आ गया, 25 वोल्ट। यानी कि जो अंतर है, डिफरेंस है, विभवांतर कितना निकल कर आया। विभवांतर को मैं V लिख सकती हूँ तो बिल्कुल लिख सकती हूँ, तो V कितना आया, विभवांतर 25 वोल्ट। यानी कि इन दोनों बीच के बिंदुओं का विभवांतर यानी कि Potential difference कितना है, 25 वोल्ट है, और 25 वोल्ट का डिफरेंस होने की वजह से ही इसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। अब जरा यहाँ पर विभवांतर पर गौर कीजिए। विभवांतर का भी जो एस आई मात्रक होता है ना, एस आई मात्रक, वो भी वोल्ट ही होता है। यानी कि विभव का भी एस आई मात्रक वोल्ट, यानी कि विभव को भी वोल्ट में मापेंगे, विभवांतर को भी वोल्ट में मापेंगे। और जो विभवांतर को मापने वाला यंत्र होता है, जिससे विभवांतर को मापा जाता है, वो होता है वोल्ट मीटर। यानी कि वोल्ट मीटर से हम लोग विभवांतर यानी कि Potential difference को मापते हैं। ये क्या है, विभवांतर का मापक यंत्र है। ठीक है, क्लियर हो गई बात। इसको आप लोग देख भी सकते हैं, गूगल पर जाकर सर्च करेंगे कि इमेज ऑफ वोल्ट मीटर, वहाँ पर आप लोगों को गूगल दिखा देगा, आप लोग देख लीजिएगा वोल्ट मीटर। ठीक है, यहाँ तक हो गई क्लियर बात। अगर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो लीजिए फटाफट, क्योंकि मैं इतना दूर इसको मिटाऊंगी। ठीक है, अब आगे सुनिए। मान लीजिए कोई आवेश है, क्यों कोई क्यू आवेश है, इसको ले जाने में यानी कि इसको प्रवाहित करने में, धक्का लगाने में जो कार्य किया जा रहा है वो डब्लू कार्य किया जाता है, यानी कि डब्लू मेहनत किया जाता है, डब्लू काम किया जा रहा है। तो बताइए हमें एक कूलम्ब आवेश को लेकर जाने में कितना मेहनत करना पड़ेगा? नहीं समझ में आया? यहाँ पर ज़रा ध्यान दीजिए। मान लीजिए दस पेन का दाम यानी कि दस कलम का दाम जो है वो पचास रुपया है। कितना रुपया है? पचास रुपया। तो आप हमें बताइए कि एक कलम यानी कि एक पेन का दाम कितना रुपया होगा? सिंपल, आप कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। दस पेन का दाम, दस कलम का दाम पचास रुपया है, तो एक कलम का दाम कितना होगा? तो आप क्या करेंगे, पचास बटा दस करेंगे, यानी कि जितना पैसा में मिल रहा है जितना कलम उसे क्या करेंगे, भाग लगा देंगे। टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, यहाँ पर एक कलम का दाम कितना रुपया आ गया, पाँच रुपया। ठीक है, तो बिल्कुल यही वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पर लाइए। यहाँ पर कोई आवेश क्यू को लेकर जाने में कितना कार्य करना पड़ रहा है, डब्लू। तो एक कूलम्ब आवेश को लेकर जाने में कितना कार्य करना पड़ेगा, यही वाला कॉन्सेप्ट है। दस पेन का दाम पचास रुपया, तो एक पेन का दाम पचास बटा दस। उसी तरह क्यू आवेश को ले जाने में किया गया कार्य डब्लू, तो एक कूलम्ब आवेश को लेकर जाने में किया गया कार्य डब्लू बटा क्यू, तो यहाँ पर डब्लू बटा क्यू। और यही जो डब्लू बटा क्यू है वो होता है विभव, यानी कि विभव वी, विभव को V से सूचित किया जाता है। तो यहाँ पर हमें सूत्र मिल गया V बराबर W बटा क्यू। ये किसका सूत्र है, विभव का। अगर आप लोगों को विभव निकालना है यानी कि Potential निकालना है तो कार्य में आवेश से भाग दे देंगे। ठीक है, तो आप लोगों का निकल जाएगा विभव यानी कि Potential. अब सुनिए बात, यहाँ तक तो समझ में आ गया ना कि विभव, अगर किसी भी बिंदु का विभव निकालना है तो उस बिंदु तक जितना कूलम्ब आवेश को लेकर जाने में किया गया कार्य होता है उसी को बोलते हैं विभव, यानी कि W बटा क्यू, आवेश को ले जाने में किया गया कार्य W बटा क्यू, V बराबर W बटा क्यू। तो इस बिंदु का भी विभव निकल सकता है। इस बिंदु तक कोई भी आवेश को लाने में जितना कार्य करना पड़ रहा है तो उतना कार्य बटा उतना आवेश। इस बिंदु का विभव आप लोग निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि विभवांतर कैसे निकालेंगे। मान लीजिए कोई बिंदु ए है, कोई बिंदु बी है, इन दोनों के बीच का विभवांतर निकालना है। सुनिए, यहाँ पर एक और चीज़ ध्यान देने वाली बात है, विभव जो होता है वो कहीं से भी आवेश को लेकर जाने में जो किया गया कार्य होता है वो कहलाता है विभव। लेकिन विभवांतर जो होता है वो दो बिंदुओं के बीच यानी कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक किसी क्यू आवेश को लेकर जाने में किया गया कार्य विभवांतर कहलाता है। यहाँ पर थोड़ा बारीकी से समझना पड़ता है। कोई आवेश को अनंत से यानी कि कहीं से भी लेकर आने में जो किया गया कार्य वो क्या कहलाता है, विभव, यानी कि W बटा क्यू। लेकिन विभवांतर जो होता है वो दो बिंदुओं के बीच होता है, इसका विभव अलग, इसका विभव अलग, और इन दोनों के बीच जो क्यू आवेश को लेकर आने में किया गया कार्य होता है उसी को बोलते हैं विभवांतर। ठीक है, तो अब यहाँ पर विभवांतर निकालने के लिए इन दोनों बिंदुओं के बीच का निकालना पड़ेगा ना, तो वी ए बी, ये क्या है, विभवांतर वी ए बी का, सॉरी ए और बी बिंदु का। तो इसको क्या करना, इसका सूत्र क्या बन सकता है, जरा आप ही सोचिए। इस ए बिंदु से बी बिंदु तक जितना आवेश को, जितना मेहनत कर कर, जितना कार्य कर कर लेकर जाया जाएगा उसी को बोल दिया जाएगा विभवांतर। यहाँ पर दो बिंदुओं के बीच निकालना है तो ये भी क्या हो जाएगा, जितना आवेश को लेकर जा रहे हैं क्यों, उसको डब्लू यानी कि उसमें डब्लू यानी कार्य से भाग दे दीजिए, तो ये हो गया वी ए बी। ये भी एक सूत्र, ये विभवांतर निकालने का है, ये विभव निकालने का है, ये दोनों का सूत्र एक ही होता है, बस फर्क इतना रहता है कि विभव में विभव में अनंत से आवेश को लेकर आने में किया गया कार्य होता है डब्लू बटा क्यू, और विभवांतर में दो बिंदुओं के बीच आवेश को लेकर जाने में कार्य होता है विभवांतर वी ए बी। अब वी ए बी को मैं ऐसे लिख सकती हूँ, V B V B minus V A बराबर डब्लू बटा क्यू लिख सकती हूँ ना, डब्लू को अच्छे से लिख दे रही हूँ डब्लू, ठीक है। तो V B minus V A क्यों लिखी, क्योंकि दो बिंदुओं के बीच का विभव का अंतर क्या कहलाता है, विभवांतर। अभी मैं कुछ देर पहले निकाल कर दिखाई थी ना, V B minus V A, तो 25 वोल्ट आया था, ठीक है। तो उसी तरह V B minus V A बराबर डब्लू बटा क्यू। अब अगर आप लोगों को कोई एक बिंदु का विभव मालूम है, दूसरे बिंदु का विभव नहीं मालूम है, तो इस सूत्र से निकाल सकते हैं, या फिर कार्य निकालना है, क्यों निकालना है, ये सारी चीज़ें न्यूमेरिकल में पूछता है। तो आप लोगों को ये जो तीनों सूत्र है, 1, 2 और 3, इसको याद कर कर रखना पड़ेगा। ये तीनों सूत्र आप लोगों को न्यूमेरिकल में हेल्प करेगा बहुत ही ज़्यादा। बाकी विभव और विभवांतर समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ ताकि आप लोगों को बेहतर तरीके से समझ में आए। विभव मतलब मेहनत, आवेश को लेकर जाने में किया गया कार्य क्या कहलाता है, किया गया कार्य विभव कहलाता है, और दो बिंदुओं के बीच का विभव का अंतर विभवांतर कहलाता है। क्लियर बात? लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो यहाँ तक समझ में आ गया बहुत ही अच्छे तरीके से। अगर समझ में आया है तो आप हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि हाँ मुझे विभव विभवांतर समझ में आ गया है। ठीक है, क्लियर बात। इस वीडियो में मैं विभव और विभवांतर का डिफिनेशन लिखी नहीं हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, मैं बोल दे रही हूँ, आप लोग लिख लीजिए। किसी भी टॉपिक को समझना इंपॉर्टेंट है, होता है, रटना नहीं। विभव का लिखिए, Potential का, किसी एकांक आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है। हो गया। विभवांतर का लिखिए, किसी एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य विभवांतर कहलाता है। हो गया डिफिनेशन। ठीक है, समझ में आया तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी आप तक सबसे पहले पहुँचेगी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।